Uttar Pradesh Rashtriya Tandon open university Prayagraj में आपका स्वागत है। मैं doctor Sushma Chauhan school of sciences से UGBY 102 Plant Physiology की unit two Absorption of Water के बारे में आपको बताऊंगी। यह हमारा Absorption of Water का दूसरा लेक्चर है। इससे पहले वाले लेक्चर में हमने आपको बहुत सारी चीज़ें Absorption of Water के बारे में बताई कि प्लांट को पानी की आवश्यकता क्यों होती है और किस पार्ट से प्लांट पानी को एब्जॉर्ब करता है और उसके साथ साथ कौन सा पानी जो है सॉइल में मौजूद है जो प्लांट को आसानी से अवेलेबल होता है, जो पानी वो रूट के द्वारा एब्जॉर्ब कर लेता है। जैसे कि कैपिलरी वाटर था, बहुत तरह के वाटर्स मैंने बताया, तो कैपिलरी वाटर होता है जो प्लांट रूट के द्वारा एब्जॉर्ब करती है। उसके बाद हम पिछले लेक्चर में पहुंचे थे मैकेनिज्म ऑफ वाटर Absorption पर। मैकेनिज्म ऑफ वाटर Absorption का मतलब है कि किस तरह से पानी जो रूट्स में जा रहा है अंदर, उसकी क्या मैकेनिज्म है वहाँ पर। तो वहाँ पर दो मैकेनिज्म थी, एक एक्टिव Absorption की मैकेनिज्म थी और दूसरी थी पैसिव Absorption की मैकेनिज्म। एक्टिव Absorption की मैकेनिज्म पहले लेक्चर में हम आपको एक्सप्लेन कर चुके हैं। अब इस लेक्चर में हम आपको पैसिव Absorption की मैकेनिज्म को एक्सप्लेन करेंगे। इसके अलावा फिर जब पानी आपका अंदर एंटर कर जाता है तो उसके बाद वो सेल टू सेल रूट की जाइलम में कैसे पहुंचता है, उसका पाथवे क्या होता है, वो कौन से फैक्टर हैं जो Absorption की प्रोसेस को अफेक्ट करते हैं, और इसके साथ ही फिर हम आपको एक्टिव और पैसिव Absorption के डिफरेंस के बारे में भी बताएंगे। चलिए अब हम लोग चलते हैं मैकेनिज्म ऑफ पैसिव Absorption पर। देखिए, एक्टिव Absorption की मैकेनिज्म में मैंने आपको बताया था कि वो रूट जो होती हैं वो एक्टिवली इन्वॉल्व होती है, मतलब वो फोर्स जो पानी को एब्जॉर्ब करने के लिए रूट को चाहिए वो रूट इटसेल्फ में ही डेवलप करता है। लेकिन पैसिव Absorption, पैसिव Absorption में क्या होता है कि वो फोर्स जो प्लांट को वाटर को एब्जॉर्ब करने के लिए चाहिए वो प्लांट की रूट में ना डेवलप होकर के उसके अपर एरियल पार्ट में डेवलप करता है। और यहाँ पर जो मेन फैक्टर है वो फैक्टर है ट्रांसपिरेशन। प्लांट में जो ट्रांसपिरेशन का फिनोमिना होता है वो यहाँ पर मेन फैक्टर है जिसके द्वारा पैसिव Absorption की मैकेनिज्म होती है। इसीलिए देखिए पैसिव Absorption की मैकेनिज्म उन्हीं प्लांट्स में होती है जिनमें ट्रांसपिरेशन का प्रोसेस बहुत अच्छे से होता है। इसके विपरीत जब आपने एक्टिव पढ़ा था तो एक्टिव में उन प्लांट्स में होती है जहाँ पर ट्रांसपिरेशन या तो स्लो होता है या बिल्कुल नहीं के बराबर होता है। अब देखिए यहाँ पर अगर हम इस फिगर को देखें तो यहाँ पर ये ऊपर का अपर पार्ट है प्लांट का, जिसमें ये इसका स्टेम है और ये इसकी लीफ है। स्टेम और लीफ के द्वारा ट्रांसपिरेशन होता है पानी का प्लांट से, और स्टेम से तो थोड़ा बहुत होता है, लेकिन लीफ के द्वारा, लीफ में जो स्टोमेटा का स्ट्रक्चर होता है इसमें सब स्टोमेटल कैविटी होती है, तो यहाँ पर पानी जो है वेपर के फॉर्म में निकल करके बाहर जाता है और सेल के से जब पानी आपका बाहर जा रहा है, वो ट्रांसपिरेशन का फिनोमिना हो रहा है, तो इस सेल का जो पोटेंशियल है, ऑस्मोटिक कॉन्सेंट्रेशन है, वो क्या होगी, बढ़ जाएगी इस सब स्टोमेटल कैविटी में। तो यहाँ पर एक तरीके का क्या डेवलप हुआ, टेंशन डेवलप हुआ। उस टेंशन की वजह से ये जो सेल है अपने बगल के सेल से क्या लेगी, पानी लेगी। तो यहाँ पर पानी यहाँ पर इस सेल से दूसरी सेल में गया डिफ्यूज होकर के। अब उसके बाद यहाँ पर देखिए ये वैस्कुलर सिस्टम आपका जा रहा है, इस वैस्कुलर सिस्टम में जाइलम होगा, तो जाइलम की सेल से पानी डिफ्यूज होकर के जिस सेल में टेंशन क्रिएट हो गया है पानी की कमी के कारण, वहाँ पर पानी चला गया। तो ये टेंशन यहाँ पर जब हुआ तो इसके नीचे वाली सेल से इसने वाटर लिया, तो ये जो टेंशन यहाँ क्रिएट हुआ है ट्रांसपिरेशन के कारण लीफ में, प्लांट के अपर पार्ट में, वो जाइलम के थ्रू टेंशन वहाँ से चलता हुआ ग्रेजुअली सेल टू सेल कहाँ आया, रूट में आया। अब इस रूट से ये टेंशन कहाँ गया, रूट हेयर में गया। तो वाटर का Absorption किसके द्वारा होगा, इसी रूट हेयर के द्वारा होगा। लेकिन जो यहाँ पर फैक्टर है, जो चीज़ यहाँ पर Absorption का काम कर रही है, जिसकी वजह से Absorption हो रहा है, वो रूट इटसेल्फ में ना डेवलप होकर के कहाँ डेवलप हो रहा है, प्लांट के अपर पार्ट में डेवलप हो रहा है, स्टोमेटा के द्वारा, लीफ के द्वारा जब ट्रांसपिरेशन का फिनोमिना हो रहा है। अब देखिए जैसे एक्टिव Absorption का जो एविडेंस था वो गटेशन के फिनोमिना के द्वारा आता है, इसी तरह से पैसिव Absorption का जो फिनोमिना प्लांट में होता है वाटर के Absorption का, इसका जो एविडेंस है वो कहाँ से आता है, rate of absorption is approximately equal to the rate of transpiration. मतलब जितना प्लांट से पानी का ट्रांसपिरेशन होता है उसी अनुपात में लगभग उतना ही पानी प्लांट की रूट के द्वारा प्लांट सॉइल से एब्जॉर्ब करता है। तो ये फिनोमिना आपका ये जो फिनोमिना हो रहा है ये एविडेंस प्रोवाइड करता है पैसिव एब्जॉर्प्शन की थ्योरी के लिए वाटर के एब्जॉर्प्शन की। अब देखिए इस एविडेंस को हम आपको आगे ग्राफ के द्वारा एक्सप्लेन करते हैं। ये यहाँ पर देखिए जो ग्राफ बना हुआ है ये क्या शो कर रहा है, relationship between passive absorption of water and transpiration. अभी हमने आपको क्या बताया, पैसिव वाटर एब्जॉर्प्शन का जो एविडेंस है वो कहाँ से आता है, rate of transpiration is approx, rate of absorption is approximately equal to the rate of transpiration. आप इस ग्राफ को देखिए, इस ग्राफ में देखिए ये जो डॉटेड लाइन दिख रही है आपको ग्राफ की, ये किस चीज़ को दिखा रही है, एब्जॉर्प्शन को दिखा रही है, और जो एकदम कंटिन्यूअस लाइन का ग्राफ है ये दिखा रहा है ट्रांसपिरेशन के फिनोमिना को। अब अगर आप दोनों ग्राफ को ध्यान से देखें तो अप्रॉक्सीमेटली सेम है। ये देखिए ट्रांसपिरेशन का ग्राफ जैसे जैसे ये यूँ जा रहा है वैसे ही वैसे ये डॉटेड लाइन का आपका एब्जॉर्प्शन का ग्राफ भी जा रहा है। तो ये आपको क्या दिखा रहा है कि rate of absorption is approximately equal to the rate of transpiration, मतलब ट्रांसपिरेशन और एब्जॉर्प्शन के बीच में एक रिलेशनशिप है और ये एविडेंस प्रोवाइड करती है किसका, पैसिव Absorption of Water का। अब देखिए आपने एक्टिव और पैसिव Absorption of Water दोनों को पढ़ा, दोनों को देखा, दोनों को सुना और समझा। अब यहाँ पर हम आपको दोनों का डिफरेंस बताते हैं। ये एक्टिव एब्जॉर्प्शन है और ये हो गया आपका पैसिव एब्जॉर्प्शन। एक्टिव एब्जॉर्प्शन जो प्लांट में होता है तो वहाँ पर जो वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है वो किसकी वजह से होता है, जो एक्टिविटी आपकी कहाँ डेवलप हो रही है, रूट में, स्पेशली रूट के रूट हेयर में डेवलप हो रही है, मतलब वो एक्टिवली इन्वॉल्व है रूट हेयर आपकी वाटर को एब्जॉर्ब करने के लिए। पैसिव एब्जॉर्प्शन में रूट एक्टिवली इन्वॉल्व नहीं है, जो फैक्टर आपका है वो कहाँ डेवलप हो रहा है, प्लांट के अपर पार्ट में, जो कि स्टेम और लीफ है। इसके बाद आगे देखिए, यहाँ पर जो वाटर एब्जॉर्ब हो रहा है एक्टिव एब्जॉर्प्शन में, यहाँ पर दो थ्योरी हैं। एक है osmotic theory of active absorption की है और दूसरी है non osmotic theory of active absorption. Passive absorption के केस में वाटर जो आपका एब्जॉर्ब हो रहा है ये एक्टिव ट्रांसपिरेशन की प्रोसेस के द्वारा हो रहा है। यहाँ पर एक्टिव कौन है, ट्रांसपिरेशन। प्लांट के अपर पार्ट में ट्रांसपिरेशन की प्रोसेस जब एक्टिव हो रही है तो उसके कारण जो टेंशन डेवलप हो रहा है उसकी वजह से यहाँ पर पानी का एब्जॉर्प्शन हो रहा है। अब देखिए यहाँ पर नॉन ऑस्मोटिक मैकेनिज्म जो है वो वहाँ पर क्या होता है कि रूट हेयर जो होती है रूट हेयर के अंदर डीपीडी डिफ्यूज़न प्रेशर या कॉन्सेंट्रेशन जो होती है वो आपकी या ऑस्मोटिक पोटेंशियल जो होता है वो ज़्यादा होता है और रूट के बाहर जो सॉइल वाटर है उसमें कम होता है, जिसकी वजह से सिंपल ऑस्मोसिस के फिनोमिना के द्वारा वाटर आपका अंदर चला जाता है। इसका मतलब यहाँ पर जो वाटर का Absorption हो रहा है वो कैसे हो रहा है? Along the concentration gradient, along the concentration gradient हो रहा है। और दूसरा जो नॉन ऑस्मोटिक थ्योरी है, नॉन ऑस्मोटिक थ्योरी में अलोंग द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट नहीं होता है, अगेंस्ट द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट होता है, क्योंकि उस कंडीशन में क्या होता है कि जो सॉइल वाटर है उसका ऑस्मोटिक पोटेंशियल ज़्यादा होता है और सेल के अंदर ऑस्मोटिक पोटेंशियल कम होता है। लेकिन ऐसी कंडीशन में सेल के अंदर से, रूट की सेल के अंदर से पानी बाहर नहीं आता है, वहाँ पर भी Absorption होता है, अगेंस्ट द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट होता है, with more expenditure of energy होता है। तो इस तरह से ये यहाँ पर <clears throat> नॉन ऑस्मोटिक थ्योरी के द्वारा एक्टिव Absorption का फिनोमिना हो रहा है। अब यहाँ पर पैसिव Absorption में जो आपका पानी एब्जॉर्ब हो रहा है वो किसकी वजह से हो रहा है? टेंशन की वजह से हो रहा है। वो टेंशन कहाँ डेवल-, क्यों डेवलप हो रहा है? क्योंकि वहाँ पर प्लांट के अपर पार्ट में जो ट्रांसपिरेशन हो रहा है वो एक एक्टिव प्रोसेस हो रही है, उस एक्टिव प्रोसेस की वजह से टेंशन डेवलप हो रहा है। वो टेंशन आपका जो है लीफ की जाइलम की सेल के द्वारा नीचे को ट्रेवल करता है और उस टेंशन की वजह से वाटर जो है ह-, आ, cell by cell neighbouring cell से सक होकर के चला जाता है। और जब ये टेंशन आपका रूट हेयर में पहुंचता है, रूट से रूट हेयर में, तब फिर वो सॉइल के सोल्यूशन से वाटर का Absorption हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर जब रूट के अंदर आपका रूट हेयर में पानी गया तो वो रूट हेयर कहाँ है? सबसे बाहर की लेयर है रूट की, तो वो वहाँ से फिर कहाँ जाएगा? कॉर्टेक्स की सेल में जाएगा। और कॉर्टेक्स की सेल से धीरे धीरे बहुत सारी सेल्स होती है कॉर्टेक्स की, कई लेयर की कॉर्टेक्स होती है, उसके बाद वो कौन सी लेयर होती है? एंडोडर्मिस की लेयर होती है, उसके बाद होती है पेरिसाइकिल, और उसके बाद फिर वहाँ पर जाइलम में प्रोटोजाइलम होता है। तो यहाँ पर जो, अ, आपका होगा पाथवे वो हम आगे आपको डिटेल में बताएंगे। सिम्प्लास्ट पाथवे, जो एक्टिव Absorption का वाटर है, एक्टिव Absorption के मैकेनिज्म का, वो सिम्प्लास्ट पाथवे के थ्रू जाता है। और यहाँ पर जो पैसिव Absorption का पाथवे है वो एपोप्लास्ट है। एपोप्लास्ट और सिम्प्लास्ट को हम इसके बाद आगे आपको अभी एक्सप्लेन करते हैं। अब देखिए एक्टिव Absorption की जो मैकेनिज्म हो रही है वाटर Absorption की, उसके लिए जो एविडेंस आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है? रूट प्रेशर, क्योंकि रूट में जब रूट प्रेशर डेवलप होता है तभी उसमें ब्लीडिंग, मतलब जो उसमें से वाटर ऊज आउट करके आता है, या उसको हम एक्सुडेशन भी बोलते हैं, या गटेशन का फिनोमिना है जो रात के समय में होता है और वाटर की ड्रॉप्स जो है लीफ के सरफेस पर हमको दिखाई देती हैं। तो ये चीज़ें वहाँ पर एविडेंस प्रोवाइड करती हैं। इसी तरह से पैसिव एब्जॉर्प्शन का एविडेंस कहाँ से आता है? अगर हम प्लांट को पानी में डालें और उस पानी में डालने के बाद हम उसकी रूट्स को पानी के अंदर ही कट करेंगे, बाहर नहीं, नहीं तो उसके अंदर एयर चली जाएगी। तो जब हमने उसके अंदर उसकी सारी रूट्स को कट कर दिया और प्लांट को उसी पानी में डाल करके भी हम रख देते हैं, तब हम वहाँ पर देखते हैं कि रूट के ना होने के बावजूद एब्जॉर्प्शन पानी का हो रहा है। तो वो एब्जॉर्प्शन पानी का क्यों हो रहा है? क्योंकि रूट उसमें सिर्फ एब्जॉर्ब करने का काम कर रही है, जो फोर्स है वो रूट में नहीं जनरेट हो रहा है, क्योंकि प्लांट का अपर पार्ट तो है, वहाँ पर ट्रांसपिरेशन का फिनोमिना हो रहा है। और जब ट्रांसपिरेशन हो रहा है तो उसको पानी चाहिए, तो ऊपर जब टेंशन डेवलप हो रहा है, चूँकि आपने प्लांट को पानी के अंदर डाल रखा है, पानी उसको मिल रहा है, तो पानी नीचे से ऊपर चढ़ता हुआ चला जाता है। अब देखिए, अभी हमने आपको पीछे सिम्प्लास्ट और एपोप्लास्ट के बारे में बताया। तो अब सिम्प्लास्ट और एपोप्लास्ट हमने आपको बोला कि आगे हम आपको एक्सप्लेन करेंगे, क्योंकि जब आपका रूट हेयर से बाहर आउटर एपिडर्मल सेल्स में आपके रूट की पानी आया तो उसके बाद अंदर का उसका पाथवे कैसा होता है, ये जो सिम्प्लास्ट और एपोप्लास्ट का कॉन्सेप्ट है, ये मुंच नाम के एक साइंटिस्ट ने 1930 में दिया था फ्लो ऑफ वाटर और मिनरल्स को प्लांट में एक्सप्लेन करने के लिए। तो सेल टू सेल जो मोमेंट आपका हो रहा है वाटर का, या तो एपोप्लास्ट के थ्रू होगा या सिम्प्लास्ट के थ्रू होगा। इधर देखिए, ये जो एपोप्लास्ट है ये आपकी सेल है और ये एपोप्लास्ट रीजन है के थ्रू बाहर से पानी आपका कहाँ जा रहा है, जाइलम में जा रहा है, और ये ये सेल टू सेल सेल के थ्रू जा रहा है। एपोप्लास्ट सिस्टम जो है, पाथवे है, वो कहाँ से बनता है, जो आपकी डेड सेल्स होती हैं, लाइक दो सेल के बीच में जो इंटर कनेक्टिंग सब्सटेंस है, इंटरकनेक्टिंग है, या दो सेल के बीच में जो इंटरसेलुलर स्पेस होता है, या जाइलम की जो ट्रकीट्स हैं या वेसल्स हैं या एंडोडर्मिस की जो सेल्स होती हैं वो डेड होती हैं, उनके थ्रू जब वाटर आपका एंटर करके अंदर जाएगा बाहर की सॉइल से, जब एपिडर्मिस में आया उसके बाद कॉर्टेक्स में जब वो इनके थ्रू जाता है तो वो एपोप्लास्ट कहलाता है। और यहाँ पर जब ये इसके थ्रू जाएगा तो या तो यहाँ पर कैपिलरी के थ्रू जाएगा या फिर सिंपल डिफ्यूज़न के द्वारा ही जाता है। डिफ्यूज़न में मीन्स हायर कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ वाटर का मूवमेंट होगा। अब सिम्प्लास्ट का फिनोमिना कहाँ से हो रहा है? लिविंग सेल्स के द्वारा हो रहा है। तो जब लिविंग सेल के साइटोप्लाज्म के द्वारा ये होगा तो यहाँ पर ऑस्मोसिस का फिनोमिना लागू हो जाएगा और ये सिम्प्लास्ट में ये ऑस्मोसिस के फिनोमिना के द्वारा पानी जो बाहर रूट हेयर में एब्जॉर्ब हुआ है वहाँ से ये होता हुआ सेल टू सेल कहाँ पहुँचेगा? एंडोडर्मिस, पेरिसाइकिल और जाइलम में पहुँचेगा। अब यहाँ पर देखिए, ये फिगर आप देखिए, यहाँ पर ये रूट है आपकी, ये रूट की रूट हेयर है, ये वाटर यहाँ पर इसके अंदर एंटर कर रही है। अब यहाँ पर देखिए ये सेल हैं कॉर्टेक्स की, ये बाहर की एपिडर्मिस हो गई, ये कॉर्टेक्स के सेल के थ्रू ये जो एरो बना हुआ है ये वाटर आपका सेल टू सेल जा रहा है, ये एंडोडर्मिस में पेरिसाइकिल में गया और इसके ठीक अपोजिट यहाँ पर क्या मौजूद है, प्रोटोजाइलम का सेल जाइलम का। तो यहाँ पर ये जो पाथवे आपका बन रहा है ये कौन सा पाथवे है, ये सिम्प्लास्ट पाथवे है और यहाँ पर ये सिंपल ऑस्मोसिस के द्वारा जाएगा। अब दूसरा इसमें बना नहीं है लेकिन हम आपको वैसे दिखा देते हैं कि हमारे आप इसको देखिएगा इंडिकेटर को, ये जो सेल के बीच का स्पेस है, अगर वाटर ये इस सेल के स्पेस के थ्रू इस तरह से जा रहा है, इंटरसेलुलर स्पेसेस के बीच से यूं जा रहा है, ठीक है, यहाँ पर आया, यहाँ पर आने के बाद अगर हम इसको एपोप्लास्ट की बात करें तो इसको यहाँ से जाना चाहिए एंडोडर्मिस में, लेकिन एंडोडर्मिस में वो यहाँ से नहीं एंटर करता है क्योंकि ये जो वॉल एंडोडर्मिस की है यहाँ पर थिकनिंग पाई जाती है कैस्पेरियन बैंड्स की और वो थिकनिंग में सुबरिन का डिपोजिशन होता है। तो अगर वो एपोप्लास्ट के थ्रू भी आ रहा है यहाँ पर तो एंडोडर्मिस के थ्रू जब एंटर करेगा तो वो सिम्प्लास्ट के ही थ्रू एंटर करेगा। तो चाहे वो सिम्प्लास्ट के थ्रू वाटर आपका एंटर कर रहा है, पाथवे को फॉलो कर रहा है या एपोप्लास्ट को फॉलो कर रहा है, जब वो यहाँ पर एंडोडर्मिस में आएगा तो एंडोडर्मिस में जब वाटर आपका अंदर फ्लो करेगा तो वो सिर्फ और सिर्फ सिम्प्लास्ट के द्वारा ही जाएगा। तो इस तरह से वाटर यहाँ पर आपका प्रोटोजाइलम में आ गया। अब जब ये वाटर प्रोटोजाइलम में आ गया तो जाइलम के द्वारा जाइलम में पानी हो गया। आपको पता है कि पानी जो है प्लांट में जब ट्रांसपोर्ट होगा तो उसी जाइलम के द्वारा ही ट्रांसपोर्ट होता है। अब देखिए आगे यहाँ पर क्या है, फैक्टर अफेक्टिंग वाटर Absorption. अब अभी तक तो आपने क्या देखा, मैकेनिज्म देखी कैसे वाटर का Absorption होता है। अब इस वाटर के Absorption के फिनोमिना को वो कौन से फैक्टर हैं एनवायरनमेंट में मौजूद हैं या सॉइल में मौजूद हैं जो कि उसको अफेक्ट करते हैं। पहला है टेम्परेचर ऑफ द सॉइल, दूसरा है एरेशन ऑफ द सॉइल, तीसरा है कंसंट्रेशन ऑफ द सॉइल, चौथा है available soil water. Temperature of the soil, जो नॉर्मल टेम्परेचर है सॉइल का वो 20 to 30 degree centigrade atmospheric pressure पे होता है। वो नॉर्मल टेम्परेचर है जिसमें कि Absorption पानी का बहुत अच्छे से होता है। लेकिन अगर यही टेम्परेचर बिलो 20 डिग्री हो जाए तो उस कंडीशन में वाटर का Absorption अफेक्ट होता है, क्योंकि लो टेम्परेचर पर एक तो प्रोटोप्लाज्म की परमेबिलिटी प्रभावित होती है, दूसरा वाटर जो है वो विस्कस कंडीशन में हो जाता है, तीसरा रूट की ग्रोथ अफेक्ट होती है। तो अब अगर रूट की ग्रोथ अफेक्ट होगी तो कैसे वाटर का Absorption होगा, या विस्कस वाटर हो गया, विस्कस का मतलब समझते हैं चिपचिपा हो गया, उसका फ्लो नहीं होगा पानी में, तो भी वो आपका एब्जॉर्ब नहीं होगा। और अगर परमेबिलिटी सेल की अफेक्ट हुई तो भी Absorption को अफेक्ट करेगी। तो इस तरह से टेम्परेचर एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। सॉइल का टेम्परेचर, जो सॉइल के अंदर जहाँ पर पानी है, जहाँ पर रूट और रूट हेयर्स मौजूद हैं। अब देखिए दूसरी चीज़ है aeration of the soil. Soil के अंदर जो सॉइल पार्टिकल होते हैं वहाँ पर भी एयर मौजूद होती है, उस एयर में कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन होती है। अगर ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी हो गई सॉइल के अंदर तो वहाँ पर ऑक्सीजन अगर कम होगी तो जाहिर सी बात है वहाँ पे क्या बढ़ेगा, कार्बन डाइऑक्साइड का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा। और जब कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगी, ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन कम होगा, उस कंडीशन में भी वाटर के Absorption का जो फिनोमिना हो रहा है वो प्रभावित होता है, वो आपका रिड्यूस कर जाएगा। क्यों रिड्यूस कर जाएगा? क्योंकि अभी हमने आपको बताया कि कहीं-कहीं पर जो मैकेनिज्म है वहाँ पर एक्सपेंडिचर ऑफ एनर्जी की आवश्यकता होती है। जब एक्सपेंडिचर ऑफ एनर्जी चाहिए, उसको एनर्जी चाहिए, एनर्जी कहाँ से मिलेगी? रेस्पिरेशन से। और रेस्पिरेशन के फिनोमिना को चलाने के लिए सेल को क्या चाहिए? ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी होगी तो रेस्पिरेशन नहीं होगा, रेस्पिरेशन नहीं होगा तो एनर्जी नहीं मिलेगी, एनर्जी नहीं मिलेगी तो वहाँ पर Absorption का फिनोमिना प्रभावित होगा। अगला है concentration of soil solution. Soil solution अगर ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है, मतलब बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है, वहाँ पे पानी कम है, तो फिर वहाँ पर एक्टिव Absorption के फिनोमिना में आपने देखा ना कि जब सॉइल का कॉन्सेंट्रेशन सॉइल सोल्यूशन का कम होता है और सेल सैप के अंदर, सेल के अंदर ज़्यादा होता है, तभी सिंपल ऑस्मोसिस के फिनोमिना के द्वारा वाटर आपका अंदर जाता है। लेकिन अगर सॉइल में पानी कम है, वहाँ पे मिनरल्स बहुत ज़्यादा हैं, तो वहाँ पर भी वाटर के Absorption का जो फिनोमिना है, वाटर के Absorption की जो प्रोसेस है वो क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी। Available soil water, available soil water का मतलब यहाँ पर फील्ड कैपेसिटी से है। फील्ड कैपेसिटी के बारे में हमने पीछे आपको बताया कि जो किसी भी सॉइल के वाटर रिटेन करने की जो कैपेसिटी होती है उसको हम उस फील्ड की फील्ड कैपेसिटी कहते हैं। क्ले सॉइल की फील्ड कैपेसिटी सबसे ज़्यादा होती है, सिल्ट की उससे थोड़ी कम होती है और सबसे कम होती है सैंड की। अगर आपने वैसे भी ऑब्जर्व किया होगा, अगर बालू वाली मिट्टी में अगर आप पानी डालिए तो पानी उसमें रुकता नहीं है, सारा का सारा बह जाता है, मतलब वो वाटर को रिटेन नहीं कर पाता है। तो अवेलेबल सॉइल वाटर का मतलब ये है कि अगर फील्ड कैपेसिटी के बियॉन्ड पानी है, मतलब फील्ड कैपेसिटी के नीचे चला गया है पानी, वहाँ पर उसके बियॉन्ड है, तो भी वो वाटर अगर सॉइल में है भी तो प्लांट उसको एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा। तो अब इस तरह से देखिए, ये दूसरा लेक्चर था जिसमें हमने जो रिमेनिंग पार्ट था लेक्चर वन का उसको कंक्लूड किया। अब देखिए, अब हम दोनों को समराइज कर देते हैं। ये Absorption of Water के बारे में था। Absorption of Water में पहले मैंने आपको बताया कि वाटर के एब्जॉर्प्शन की क्यों आवश्यकता है प्लांट को, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों के लिए प्लांट को पानी की आवश्यकता होती है, अपनी प्रोसेस चलाने के लिए प्लांट की आवश्यकता होती है। तो अब इस तरह से हमने दूसरे लेक्चर को, जो दूसरा पार्ट था Absorption of Water को, अभी आपके सामने बताया। तो इस तरह से हमने लेक्चर वन में आधा पोर्शन बताया है और लेक्चर टू में Absorption of Water के आधे पोर्शन को बताया है। अब हम दोनों को कंक्लूड कर दें तो दोनों को अगर हम कंक्लूड करते हैं तो देखिए, अगर आप दोनों में देखेंगे तो सबसे पहले बात आती है वाटर की। वो वाटर पौधे को किस लिए आवश्यक होता है, बहुत सारी उसकी एक्टिविटीज़ होती हैं उसके लिए ज़रूरी है, उसकी अपनी टर्जिडिटी मेंटेन करने के लिए ज़रूरी है, उसकी अपनी ग्रोथ, रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस के लिए ज़रूरी है। तो इसलिए प्लांट जो है पानी को एब्जॉर्ब करता है सॉइल में से, और सॉइल में बहुत तरीके का पानी होता है, लेकिन जो कैपिलरी वाटर है प्लांट उसी पानी को एब्जॉर्ब करता है। मेन जो एब्जॉर्बिंग ऑर्गन है वो है रूट, और रूट में भी जो उसकी रूट की सॉइल है वो कांटेक्ट में होती है पानी के सॉइल के अंदर, उसी के द्वारा पानी का एब्जॉर्प्शन होता है। अब इस एब्जॉर्प्शन में जो दो फिनोमिना मैंने आपको बताई, एक एक्टिव एब्जॉर्प्शन का फिनोमिना है, दूसरा पैसिव एब्जॉर्प्शन का फिनोमिना है। एक्टिव एब्जॉर्प्शन के फिनोमिना में रूट्स जो है वो एक्टिवली इन्वॉल्व होती हैं, और पैसिव में जो फैक्टर है वो रूट के प्लांट के अपर पार्ट में डेवलप करता है, रूट में नहीं होता है। एक्टिव एब्जॉर्प्शन के फिनोमिना में दो थ्योरी मैंने आपको बताई, osmotic theory of active absorption और non osmotic theory of active absorption. अब जब पानी एब्जॉर्ब हो गया तो मैंने आपको उस पानी के पाथवे को भी बताया जो कि एपोप्लास्ट पाथवे है और दूसरा सिम्प्लास्ट पाथवे है। चाहे वो एपोप्लास्ट पाथवे से जाए चाहे वो सिम्प्लास्ट पाथवे से जाए, रूट हेयर से वो वाटर आपका ट्रेवल करता हुआ कहाँ पहुँचता है, जाइलम में पहुँचता है। तो इस तरह से वाटर का जो एब्जॉर्प्शन है वो आपका रूट हेयर से हुआ, चाहे किसी भी मैकेनिज्म के द्वारा हो, चाहे एक्टिव के द्वारा हो, चाहे पैसिव के द्वारा हो, फाइनली उसको कहाँ पहुँचना होता है, रूट के जाइलम की सेल में पहुँचना होता है।
तो इस तरह से आपने देखा कि प्लांट ने पानी को क्या किया, एब्जॉर्ब किया। अब इसके बाद जब हम आगे आपको बताएंगे, जब आगे अगला लेक्चर लेंगे तो उसमें ये बताएंगे कि रूट से पानी का अपवर्ड जो ट्रांसपोर्टेशन होता है वो कैसे होता है, जिसको हम एसेंट ऑफ सैप का फिनोमिना कहते हैं। अभी तो ये पानी आपका रूट के अंदर आया है, रूट से प्लांट के टिप तक पानी को जाना है, तो उसका एक अलग प्रोसेस है, एक अलग यूनिट है, एक अलग चैप्टर है, जिसको हम आपको बाद में एक्सप्लेन करेंगे। तो इस तरह से आज ये यूनिट आपकी दो लेक्चर में कंप्लीट हुई। धन्यवाद।